आपको पता होगा पिछली बारना मैंने कैसल का स्ट्रक्चर बना दिया था इस बारना मुझे डैस प्लेट टाइल से ना अलब तीनो रूम के ना बेस को कवर करना है अभी ना मैं फटावर से ना सारी बेस को कवर कर लेता हूं ताकि देखने में ना यह बहुत ही सही लगे तो ओके यार गाईस अभी आप देख सकते हो कि मैंने मतलब सारे बेस को अच्छे से कवर करी रिया है अलमोस्ट तो गाईस आप इना इसके बाद ना हमें दूसरे रूम का भी बेस कवर करना है और गाईस आप इस वाले रूम मैं ना हम विलेजर्स को रखेंगे और गाईस अभी आप देख सकते हो अलमोस यह जो टाइल से लगा दिया है तो अभी आपको फाइनल लुक देता हूं पहले यह वाली जो टाइल ना इधर से हटा देते है तो यह अभी आप बता सकते हो कि यह रूम मरलब कैसा लग रहा है अभी हम इधर टॉर्चिस भी लगाएंगे और अभी डेकोरेशन करेंगे तो गाइस यह नेधर में बहुत ही सई सई ब्लॉक मिलते है तो गाइस वह अभी आप देख सकते हो हमें इधर गेट बनाना है जैसा कि हमने फॉस्स वाले रूम में गेट बनाया है बट गाइस यह उससे पहले मैं थोड़ी बहुत ही ब्रीक्स ल अभी आप देख सकते हो कि बेस ना मतलब काफी जादा ओपी लगया टॉचिस के रात में वैसे ना काइस मैं मतलब सारे बेस पर टॉचिस लगा दूगा लेकिन वह बाद में करूँगा क्योंकि अभी आपको पता होगा यार मारे पास ना मतलब इतना कोल नहीं है अलाकि मा अभी आपको दिख रहा होगा कि हमने अलमोस सेकिंड वाला बेस भी कर दिया है ताइल के साथ अभी ना मारे एक थर्ड चोटा सा रूम भी बचा है जिसे हमने टाइल से कवर करना है अभी ना इन वाली जो यह ना मतलब ब्लॉक्स इने फटावट से अटाते है और अभी न थर्ड रूम की ओर चलते है और आप देख सोती हो काफी जादा सही लग रहा है बेस के साथ वैसे ना गाईस हम पका से ना मतलब जब नैधर में जाएंगी ना वहां से अच्छे-चे ब्लॉक्स लाएंगी ना और भाई अपने बेस को बहुत ही सही बना देंगे अभी कोब यहां बना पास झिलिएज़ सही बनाईगी तो अभी काईस हैं गाईस हिसर अब भूफ अफड ऐसु को ऑप सब्सक्तु करोऑं आपको आपको विष्वास तक नहीं होगा और भी 받 व से विलेज़स के खाने पर रह रहर हैं मैं विलेजरस के लोट है उसको you अबी तक हम खा रह रहे है फिल्ड के लिए हमने मने मतलुझ फिलेजरस के लगा देंगे कैसर बैना मतलब लैंप भी बाद में लगा दूँगा लेकिन अभी टॉर्ची से काम चलाते हैं इस बेस को ना कम्प्लीट करते हैं अभी आप देख सकते हो मतलब सेकिंड साइड की जो स्टेर्स थी ना वो भी हमने अलमुस्ट कम्प्लीट करती है अभी यहां पर टॉर्ची भी लगाने हैं फिर मतलब थोड़ा सैट हो जाएगा बेस हमारा गाइस यह मतलब प्राइविट रूम जो है ना वह हम थोड़ा बा चलते हैं अभी ना मैंने सोच है ना विलेजर ऐसे तो आपको पता है बाइब बोट से तो मैं उन्हें मतलब डर्ट से उपर ने चड़ा सकता तो गईजर मुझे ना यहां से रेल बनाने होगी जहां तक ना मतलब कमपलसरी है ना वहां तक मैं फटावर से रेल बना देता ह अभी ना वह चलते हैं और देखते हैं मतलब पहला वी लेजर्स कौन होने बाई ह्यां मतलब बेस में आएगा NE deprived छलते हैं और भाई हमने रेल तो च्मझे करी दिया हूप सबाग रहे जैसे ना ना अ तो अपने घर में चला स्चला जाए मतलब ला भी नहीं पाएंगे क्योंकि आपको पता होगा हम नवी लेजर्स को नहीं मार सकते अगर मार दिया ना तो भाई अपने हम नुक्सान करवा लेंगे सो गाईजर यहां से ना मतलब इसे ले जाने में बहुत ही जादा टाइम लगने वाला है मैं आपको उधरी मिलता हूँ जर अभी आपको डेख सकते हो गहा होусов है मैं इस जैसे तैसे करके ले आया हूँ और ओझ सै अभिना मैं इसे माइन काट में बिठा कर नहीं सीधा उपर पंशाना माला हूँ मतलब उपर मतलब आपने रूम में पचाने वाला हूँ सो गैस आप पहले ना इन्हें बगा लेते हैं मनतलब इन्हें जादा जल्दी है अपिना इन्हें निप्ताने की ट्राइकर थे और भाई ये पिक भाई पता नहीं क्यों ही बैट गया वाई मतलब मेरी बोट में, आपीना मैं फटावर से एस बोट को यह से भाताता हूँ और काई आप देख सकते हो यह जो गाता हूँ यह जो डिटीन बीट रूट के मतलब एक एमरेल डेरा है जो की मेरे लिए काफी सही घ्रेडिंग है अबिना मैं फटावर से बोट हटाता हूँ और भाई अब ही देखते है यह उपर जाएगा या नहीं अब फटावर से थोड़ा मतलब धकासा दे देते है लिए अपर चलते है आप देख रहे हैं तो एपने आपी अपने अपने अपन कर लेते हैं तो काईज यार मैं ना सारे gates ना iron के करने वाला हूं फटावर से पहले और दूसरे villagers को उपर की तरफ बेज देते हैं मतलब अपने रूम में बेज देते हैं तो काईज यार अभी तार मेरे पास मतलब ठीक ठाक villagers हो चुके है अब इना इने खाना मतलब इनकी breeding कराऊंगा और काईज यार हमें ना मतलब और वी लेजर्स भी मिल जाएंगे तो काईज यार आज की लिए सिर्फ इतना ही अब भी बाकी episodes में ना हमें मतलब नैदर भी जाना है और बहुत कुछ करना है आपको वीडियो पसंद आई होगी जरूर से लाइक शेर सब्सक्राइब कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो को शेर कर देना मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में